नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए नई गुलमोहर हिंदी पाठ्यपुस्तक चैप्टर 8 का Part 2। जी हाँ, Part 1 ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है। यहाँ पर मैंने दीर्घोत्तरीय प्रश्न, माइंड मैप और एक्सप्लेनेशन 70 पेज तक कर दी है, पृष्ठ संख्या 70, ठीक है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। Part 2 में आज 71 पेज यानी कि 71 पेज पढ़ने जा रही हूँ और 72 और उसके आधार पर सारा अभ्यास कार्य और वर्कशीट इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो अभी तक हमने पढ़ा कि लेखक जो है वो साइकिल चलाना सीख रहे हैं, उस्ताद ले लिया है उन्होंने एक, जिसको फीस दे रहे हैं। लॉरेंस पार्क के मैदान में साइकिल सीखने गए हैं दूर, ताकि कोई उन्हें देख ना सके। 8-9 दिन में लेखक जो है साइकिल चलाना सीख गए थे, लेकिन साइकिल पे चढ़ना नहीं आता था। तो एक दिन उस्ताद ने लेखक को साइकिल पे चढ़ा दिया, सड़क पर छोड़ते हुए कहा कि ले जाओ, अब तुम सीख गए। और लेखक साइकिल चलाते हुए दिल्ली दिल में फूले नहीं समा रहे थे। तभी सामने से एक तांगा आता दिखाई दिया। लेखक ने उसे बाईं तरफ रहने के लिए कहा। अब आगे बढ़ते हैं क्या है। सबने मिल मिलाकर हमारा पाँव साइकिल से निकाला। भगवान के एक भक्त ने मरहम का डिब्बा भी उठाकर हमारे हाथ में दिया। दूसरे ने हमारी बगलों में हाथ डालकर हमें संभाला और सहानुभूति से पूछा, बाजू के नीचे से पकड़ते हैं ना, और बड़ी हमदर्दी से पूछा, चोट तो नहीं आई? जरा 2-4 कदम चलिए, नहीं तो लहू जम जाएगा। इस तरह दूसरे दिन हम और हमारी साइकिल दोनों अपने घर से थोड़ी दूरी पर जख्मी हो गए। हम लंगड़ाते हुए घर लौट आए। साइकिल ठीक होने के लिए मिस्त्री की दुकान पर भेज दी। मगर हमारे वीर हृदय का साहस, अभी भी लेखक अपने आप को बहादुर कह रहे हैं, कह रहे हैं हमारे बहादुर दिल का साहस देखिए, धीरज देखिए, अब भी मैदान में डटे रहे। कई बार गिरे, कई बार शहीद हुए, घुटने तुड़वाए, कपड़े फड़वाए, पर क्या मजाल जो हिम्मत छूट जाए। अभी भी भूत जो है वो सर से उतरा नहीं है साइकिल सीखने का। 8-9 दिन में साइकिल चलाना सीख गए थे, लेकिन उस पर चढ़ना नहीं आता था। कोई परोपकारी पुरुष सहारा देकर चढ़ा देता था तो फिर चढ़ जाते थे। हमारे आनंद की कोई सीमा नहीं थी, असीम आनंदित हुए पड़े थे। सोचते थे मान लिया मैदान हमने, यानी कि हम जीत गए, 2-4 दिन में पूरे मास्टर बन जाएंगे, इसके बाद प्रोफेसर और इसके बाद प्रिंसिपल, फिर प्रशिक्षण महाविद्यालय यानी कि ट्रेनिंग, महाविद्यालय क्या होता है यूनिवर्सिटी, और 300-400 रुपये मासिक तिवारी जी देखेंगे और ईर्ष्या से जलेंगे। तो अभी तक वो तिवारी जी को जलाने में ही लगे हुए हैं। उस दिन उस्ताद ने हमें साइकिल पर चढ़ा दिया और सड़क पर छोड़ दिया कि ले जाओ, अब तुम सीख गए। अब हम साइकिल चला रहे थे और दिल्ली दिल में फूले नहीं समाते थे, यानी कि बड़े खुश थे। मगर हाल ये था, कोई आदमी 200 गज के फासले पे होता तो हम गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाना शुरू कर देते, साहब जरा बाईं तरफ हट जाइए। दूर फासले से कोई गाड़ी दिखाई देती तो हमारे प्राण सूख जाते, हम घबरा जाते अगर दूर से ही कोई गाड़ी आती देख लेते तो। उस समय हमारे मन की जो दशा होती उसे परमेश्वर ही जानता है। जब गाड़ी निकल जाती तब कहीं जाकर हमारी जान में जान आती। अचानक सामने से तिवारी जी आते दिखाई दिए। हमने उन्हें भी दूर से चेतावनी दे दी कि तिवारी जी बाईं तरफ हो जाओ वरना साइकिल ऊपर चढ़ जाएगी। तिवारी जी ने अपनी छोटी छोटी आंखों से हमारी तरफ देखा, मुस्कुराकर कहा, जरा एक बात तो सुनते जाओ, हमने एक बार हैंडल की तरफ, दूसरी बार तिवारी जी की तरफ देखकर जवाब दिया, इस समय बात कैसे सुन सकते हैं, देखते नहीं हो साइकिल पे सवार हैं। तिवारी जी बोले, तो क्या जो साइकिल चलाते हैं वो क्या किसी की बात नहीं सुनते? ज़रूरी बात है, ज़रा उतर जाओ। हमने लड़खड़ाती हुई साइकिल को संभालते हुए जवाब दिया, उतर गए तो चढ़ाएगा कौन? तिवारी जी चिल्लाते ही रह गए और हम आगे निकल गए। तभी सामने से एक तांगा आता दिखाई दिया। हमने दूर से ही डांट लगाई, भाई ज़रा बाई तरफ, हम नए चलाने वाले हैं। तांगा बाई तरफ हो गया। हम अपने रास्ते चले जा रहे थे कि अचानक पता नहीं घोड़ा भड़क गया या तांगे वाले को शरारत सूझी, जो भी हो तांगा सामने आ गया। हमारे हाथ पैर फूल गए, घबरा गए हम। ज़रा सा हैंडल घुमा देते तो हम दूसरी तरफ निकल जाते, मगर बुरा समय आता है तो बुद्धि पहले भ्रष्ट हो जाती है। उस समय हमें ख्याल ही ना आया कि हैंडल घुमाया भी जा सकता है। फिर क्या था, हम और हमारी साइकिल दोनों तांगे के नीचे आ गए और हम बेहोश हो गए। जब होश आया तब हम अपने घर में थे। हमारी देह पर कितनी ही पट्टियाँ बंधी थी, यानी कि हमारे शरीर पर। हमें होश में देखकर श्रीमती जी ने कहा, क्यों अब क्या हाल है, मैं कहती ना थी साइकिल चलाना ना सीखो, उस समय तो किसी की सुनते ना थे। हमने सोचा कि सारा इल्ज़ाम तिवारी पे लगा दें, यानी कि अपने फ्रेंड पे लगा देते हैं, और आप सब बच जाएंगे, आप साफ बच जाएंगे, अपने आप बच जाऊंगा। बोला ये सब तिवारी जी की शरारत है। श्रीमती जी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, ये धोखा उसे देना जो कुछ जानता ना हो। उस तांगे पर बच्चों को लेकर मैं ही तो घूमने निकली थी। सोचो सोचा चलो सैर कराएंगे और तुम्हें साइकिल चलाते भी देखाएंगे। निरुत्तर होकर, बिना उत्तर, मतलब जो इंसान बिना उत्तर वाला हो जाता ना, निरुत्तर होकर हमने आंखें बंद कर ली। उस दिन के बाद फिर कभी हमने साइकिल को हाथ नहीं लगाया। तो ये थी लेखक की आप बीती कहानी। यानी कि जब होश आया तो शरीर पे पट्टियां बंधी पाई, सारा इल्जाम उन्होंने सोचा तिवारी पे लगा देता हूँ, फ्रेंड पे लगा देता हूँ, लेकिन श्रीमती ने मुस्कुराकर जवाब दे दिया कि ये धोखा मुझे मत दो, किसी और को देना जो कुछ ना जानता हो, क्योंकि जिस तांगे से तुम टकराए हो उस पर बच्चों के साथ मैं ही सवार थी। इस प्रकार साइकिल सीखने की घटना का हास्य और व्यंग्य के साथ बड़े रोचक तरीके से लेखक ने इस पाठ में वर्णन किया है। लेखक ने जीवन मूल्य क्या बताया है कि लगन और समर्पित भाव से हर चीज़ सीखी जा सकती है। ख्याली पुलाव पकाने और आधे अधूरे ढंग से सीखने पर असफलता ही हाथ लगती है। ठीक है बेटा, चलिए आगे शब्दार्थ हैं। शब्दार्थ के बाद निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। लेखक कौन सी दो विद्याएं सीखना चाहता था? एक साइकिल चलाना, एक हारमोनियम बजाना। लेखक फटे पुराने कपड़ों की मरम्मत क्यों करा रहा था? साइकिल की सवारी करने के लिए। ठीक है। तिवारी जी ने लेखक की किस काम में मदद की थी? लेखक को साइकिल सीखने में उस्ताद ढूंढकर। किसने और कौन सी विद्या चुपचाप सीख ली? लेखक के पुत्र ने साइकिल चलाना सीखने की विद्या। साइकिल चलाना सीख लेने के बाद लेखक क्या करना चाहता था? एक प्रशिक्षण विद्यालय खोलना चाहता था। साइकिल चलाना सीखने से पहले लिखित क्वेश्चन है, साइकिल चलाना सीखने से पहले लेखक ने कौन सी बात नहीं कही?
भाई को बताया। उस्ताद की फीस कितनी तय हुई? बीस रुपए। अति लघु उत्तरीय में पहला क्वेश्चन है, लेखक को साइकिल चलाना सीखने की प्रेरणा किससे मिली? अपने बेटे से। लेखक के मन में लज्जा और घृणा के भाव कब उठे थे? जब लेखक ने अपने बेटे को सामने से साइकिल पर सवार होकर निकलते देखा, तब उनके मन में लज्जा और घृणा के भाव उठे। लेखक ने जम्बक के कितने डिब्बे खरीदे बच्चों? दो। क्यों खरीदे? ताकि चोट लगने पर उसी समय इलाज कर लिया जाए। साइकिल चलाना सीखकर लेखक सबसे पहले कहाँ जाना चाहता था? तो साइकिल चलाना सीखकर लेखक सबसे पहले जहांगीर के मकबरे पर जाना चाहते थे। लेखक ने अपनी पत्नी को साइकिल चलाना सीखने का कारण क्या बताया? लेखक ने अपना कारण बताया कि तांगे का खर्च रोज रोज मार डालता है। लघु उत्तरीय का पहला क्वेश्चन है, लेखक जब पहली बार साइकिल सीखने के लिए निकला तब क्या क्या हुआ? आपको पता है, लेखक जब पहली बार साइकिल सीखने के निकला तो बिल्ली रास्ता काट गई थी, लड़के ने छींक दिया था। लेखक ने साइकिल कहाँ सीखने का निश्चय किया और क्यों? शहर से दूर लॉरेंस बाग के मैदान में सीखने का निश्चय किया ताकि कोई वहाँ देखे ना और वहाँ की भूमि भी नरम है, गिरने पे ज़्यादा चोट नहीं लगेगी। फीस की बात सुनकर भी लेखक को दुख के बदले प्रसन्नता की हुई, क्योंकि उन्हें साइकिल चलाना सिखाने हेतु एक योग्य प्रशिक्षक मिल गया था। लेखक के झूठ की बोल किस प्रकार खुल गई थी? तो ऊपर भी आंसर दे दिया गया और अलग से भी आंसर दे दिया गया, ये आपको रिटर्न में मिल गया। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जो आपको Part 1 वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो के Part 1 का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, वहां से आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, किसने किससे कहा? इन कपड़ों में अब जान ही कहाँ जो मरम्मत करूं? लेखक की पत्नी ने लेखक से। कितने दिन में सिखा देगा? लेखक ने तिवारी जी से पूछा। नहीं सिखाया तो फीस लौटा देंगे, उस्ताद ने लेखक से। मेरी मानो तो ये रोग ना पालो, अब इस आयु में साइकिल पे चढ़ोगे? तिवारी जी ने लेखक से। वहां एक तो भूमि नरम है, चोट कम लगती है, लेखक ने उस्ताद से। इस समय बात कैसे सुन सकते हैं? लेखक ने तिवारी जी से। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी थी, मैंने करके आपको यहाँ लिख कर दे दिया है। भाषा ज्ञान में पहला क्वेश्चन क्या है? क्रिया विशेषण के भेद। तो क्रिया विशेषण के चार भेद हैं। रीतिवाचक, जिसमें कार्य करने के ढंग का पता चलता है, हम कार्य कर कैसे रहे हैं, धीरे कर रहे हैं, तेज कर रहे हैं, किस प्रकार से कर रहे हैं, जल्दी कर रहे हैं। कालवाचक में हमें पता चलता है हमने समय के, समय का उत्तर देना होता है, काम कब किया। स्थानवाचक में कहाँ किया हमने, क्रिया कहाँ की है। परिमाणवाचक में कितना, ठीक है। श्रीमती जी ने हमारी तरफ दृष्टि से देखा, अचरज भरी दृष्टि से देखा, तो ये रीतिवाचक है कि किस ढंग से देखा। फिर कुछ जी में आया तो उसका हैंडल पकड़कर धीरे धीरे चलने लगे, रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो गया, कार्य करने के ढंग का पता चल रहा है ना। पत्नी ने हमारी ओर हंसते हंसते देखा, रीतिवाचक हो गया। तिवारी जी आते दिखाई दिए अचानक सहसा, ये भी रीतिवाचक। वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, कृपा करके इनका मरम्मत कर डालो, तो इनका तो गलत है, इनकी होना चाहिए था। तुम हर समय बहस मत करो। अब इस अवस्था में इतने में तिवारी जी ने बाहर से आवाज दी, दुनिया लाख बुरी है फिर भी भले आदमियों से खाली नहीं है। जब आंख खुली तो दिन निकल आया था। तीसरा है, वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित मुहावरों से करनी है। साइकिल सवार बनने का लेखक का सपना चकनाचूर हो गया, टूट गया। लेखक साफ समझ गया कि तिवारी जी ईर्ष्या की आग में फूके जा रहे थे, जल रहे थे।
तांगे वाले को अपने आप सामने देखकर, अपने सामने देखकर लेखक के हाथ पांव फूल गए, यानी कि घबरा गए। तिवारी जी ने लेखक को बहुत समझाया पर उनके कान पर जूं तक नहीं रेंगी, कोई असर नहीं हुआ। लेखक साइकिल चला रहा था और दिल्ली दिल में फूला ना समाता था, बड़ा खुश हो रहा था। क्वेश्चन नंबर फोर में क्रिया शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरने हैं, कुछ ही दिनों में सीख लेंगे। आंखें मल मल कर देखा, हमने बाजार से जंबा के दो डिब्बे खरीद लिए, मगर हमने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली थी। सबने मिल मिलाकर हमारा पांव साइकिल से निकाला। दिए गए वाक्यों में भाववाचक संज्ञा शब्दों को रेखांकित करना है। हमारे प्रारब्ध में, तो प्रारब्ध जो है वो भाववाचक संज्ञा है। पता नहीं कब से ये धारणा, धारणा भाववाचक है, कृपा भाववाचक है, युक्ति भी भाववाचक है। साफ समझ गए कि तिवारी ईर्ष्या की आग में, ईर्ष्या भी भाववाचक, एब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसे आप कहते हो। दिए गए विशेषण शब्दों की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। अब फर्स्ट है, हमारे लड़के ने चुपचाप ये विद्या सीख ली। उसके बाद हम तो परमात्मा की कृपा से फिर भी पढ़े लिखे हैं, जब वे चले जाएं, मेरी मानो तो ये रोग ना पालो, मैं समझती हूँ कि आप सीख ही ना सकोगे। यहाँ पर एक्सरसाइज हुई खत्म। एक्सरसाइज के बाद वर्कशीट है, तो वर्कशीट में पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, तो वर्कशीट आपके सामने है बेटा। थोड़ा सा ये नीचे पार्ट से आगे के क्वेश्चन है, अगर आपकी अध्यापिका करवाती हैं तो आप कर लीजिएगा, अदरवाइज आप रहने दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे कार्यपत्रिका के क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कार्यपत्रिका में पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया, कार्यपत्रिका वन में पहला क्वेश्चन पूछा है, लेखक के अनुसार मूर्ख क्या करते हैं? तो जो मूर्ख होते हैं वो नए कपड़े पहन के निकलते हैं ना, और बुद्धिमान क्या करते हैं? जो बुद्धिमान होते हैं वो पुराने कपड़ों से काम चलाते हैं। तिवारी जी ने लेखक से उनके साइकिल सीखने के निर्णय के बारे में क्या कहा कि अब मेरी मानो तो ये रोग ना पालो, ठीक है, इस समय अब साइकिल सीखोगे, ये भी कोई सवारी है। उसके बाद लेखक ने तिवारी जी की नकारात्मक बातों का उत्तर क्या दिया? लेखक ने कहा कि भाई तिवारी हम तो जरूर सीखेंगे, कोई आदमी बताओ। अगला क्वेश्चन है आपका, श्रीमती जी ने साइकिल प्रशिक्षण विद्यालय खोलने वाली बात पर क्या प्रति क्या रिएक्शन दिया था? उन्होंने कहा इतनी अवस्था हो गई मगर ओछापन नहीं गया आपका, पहले खुद तो सीख लो फिर विद्यालय खोल लेना। निम्नलिखित वाक्यों का पाठ के अनुसार क्रम लिखना है। मशीन मंगवाकर उन कपड़ों की मरम्मत शुरू कर दी, तो पहले नंबर पे पहला ही आएगा आपका, दूसरे पे ख है, सोते थे तो साइकिल के सपने आते थे, तीसरे पे चौथे वाला पहले आएगा, मगर हमारे वीर हृदय का साहस और धीरज धीरज देखिए, और तीसरा है ये सब तिवारी जी की शरारत है। उसके बाद आ जाइए संधि विच्छेद है, परमात्मा परम प्लस आत्मा, निश्चय नी प्लस चय, निश्चय में आ गया नी प्लस आपको करवा भी रखा है। संधि अगर आपको करवा करवा दी है वैसे मैंने, अगर आपको संधि का लिंक चाहिए तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है, ठीक है, वहां से आप समझ सकते हैं। विद्यालय में विद्या प्लस आलय, परमेश्वर में परम प्लस ईश्वर। प्रशिक्षण में उपसर्ग निकालना है, प्र हो गया मूल शब्द शिक्षण, अनुसार में अनुपसर्ग है, सार मूल शब्द है, प्र उपसर्ग कार मूल शब्द, वी उपसर्ग चार मूल शब्द। क्वेश्चन नंबर फाइव, सही वाक्यों के सामने टिक और गलत वाक्यों के सामने क्रॉस लगाना है। शायद 1942 में लेखक को साइकिल चलाना सीखने का ख्याल आया। यस। लेखक ने साइकिल सीखने के लिए बाजार से नए कपड़े खरीदे? नो। लेखक चाहते थे किसी को कानों कान खबर ना हो और हम साइकिल सीख जाएं? यस। आगे बढ़ते हैं। लेखक ने उस्ताद को फीस के रूप में चालीस रुपए दिए? नो, बीस दिए थे। आठ नौ दिन में लेखक साइकिल चलाना सीख गए? यस। तभी सामने से एक तांगा आता दिखाई दिया। बाकी आप खुद फिल करेंगे क्योंकि चैप्टर आपने पढ़ लिया है। पाठ से चुनकर पांच पुनरुक्त शब्द लिखने हैं। पुनरुक्त शब्द होते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं, जैसे बैठे बैठे, कैसे कैसे, जरा जरा, टन टन की आवाज, तो इस तरह, ठीक है। दिए गए वाक्यों में कारक चिन्ह पे गोला लगाना। सोचता हूं भगवान ने ये दोनों विधाएं भी खूब बनाई है, तो ने कर्ता कारक हो गया, भगवान ने को अंडरलाइन कर सकते हैं आप। तो सिर्फ कारक चिन्ह पर गोला लगाना, इसलिए ने पे गोला लगाएंगे। सोचा क्या हम ही जमाने भर में फिसड़ी रह गए हैं, तो मे में गोला लगा दीजिए सिर्फ, तो ये हो गया आपका अधिकरण कारक। इसी प्रकार बाकी तीन एग्जाम्पल आप खुद सॉल्व करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपका चैप्टर एट पूरी तरह फिनिश हो गया है। Part 1 का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जो कुछ छूट जाए वो Part 1 में देख लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करना। वर्कशीट की आंसर की आगे मिल गई है आपको, ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए। कोई चीज़ छूट जाती है कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। ध्यान से क्वेश्चंस के आंसर पढ़ लीजिएगा। लाइक करना भूलिएगा मत वीडियो को, दोस्तों के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा। और कोई अगर क्वेरी रह जाती है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, जल्दी मिलते हैं आपको चैप्टर 6 और 7 के साथ। Till then, good bye.